हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains Hindi medium में। मेरा नाम वेदांत है और मैं हूं आप सभी का English एजुकेटर। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम a snake in the grass chapter number 3 के Multiple Choice Questions करेंगे। चलिए इसी बात के साथ आगे बढ़ते हैं। Multiple Choice Questions MCQs में question number 1, R K Narayan belong to, क्या वो अमेरिका के थे, क्या वे इंग्लैंड के थे, क्या वे फ्रांस के थे, क्या वे इंडिया के थे? तो इसका आंसर है इंडिया, वो भारत के थे। स्वाभाविक ही वो भारत के थे क्योंकि उन्होंने बहुत सारी कहानियाँ लिखी ना, स्टोरीज लिखी, नोवेल लिखी, लिखा। तो कहीं ना कहीं r k narayan जो है ना, r k narayan जिनकी हम बात कर रहे हैं, वे बेहद ज़्यादा वर्सेटाइल आदमी थे। बहुत अच्छा उन्होंने लिखा है, बहुत सारा नॉलेज उनके पास था। और कहीं ना कहीं जो उनका एन एस्ट्रोलॉजर्स डे और जो हमने चैप्टर पढ़ा अभी पूर्व में, वो बहुत ही ज़्यादा ह्यूमरस है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। R K Narayan got the Sahitya Akademi award. अब उनको कब मिलता है? 1960 में उनको अवार्ड मिलता है। ठीक है, साहित्य अकेडमी एक ऐसा अवार्ड होता है जो लोगों को दिया जाता है जो लिटरेचर या ऐसी फील्ड में बहुत अच्छा काम करते हैं। R K Narayan was died in, अब r k narayan कब मरे थे? 2001। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। R K Narayan was born, अब r k narayan कब पैदा हुए थे? देखिए वो पैदा हुए थे 1906 को। ये फैक्चुअल है, ये आपको याद करना है। Who saw the snake at first, एक बार में स्नेक को किसने देखा? दास ने, नेबर ने, स्नेक ने या साइकिलिस्ट ने? अब साइकिलिस्ट ही होगा इसका आंसर। अब साइकिलिस्ट क्यों होगा? इसलिए होगा क्योंकि दास तो सो रहा था, नेबर लोग भी सो ही रहे थे, स्नेक चार्मर तो था ही नहीं। इसका आंसर साइकिलिस्ट होगा। The snake may be the god, अब स्नेक भगवान हो सकता है, कैसे? कौन सा भगवान था? अब देखिए लक्ष्मी, कृष्ण, राम तो होंगे नहीं क्योंकि साउथ की कहानी है ये। तो इसका आंसर सुब्रमण्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who told about the death due to snake biting, किसने बताया था कि मृत्यु हो जाती है सांप के काटने से? दास ने, कॉलेज बॉय ने, बैगर ने या स्नेक चार्मर ने? चलिए आप लोग इस वीडियोस को पॉज कर सकते हैं और आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर है अ कॉलेज बॉय। दासा वॉज, अब दास कौन था? एक नेबर था, मेंबर था, सर्वेंट था, बैगर था, कौन था? दास जो था वो एक सर्वेंट था, आप सभी को पता है, सो रहा था और बहुत चालाक था। Who wrote the guide, guide किसने लिखी? A G Gardiner, R K Narayan, Rajendra Prasad, किसने लिखी? इसका सही आंसर है r k narayan। और इस पर एक मूवी भी बन चुकी है, आप जरूर देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं। Which of the correct spelling of the following, यहाँ पे कौन सी स्पेलिंग सही है? अब देखिए मर मर, क्या ये स्पेलिंग सही है? ड्रेडफुल, क्या ये स्पेलिंग सही है? इम्प्लीमेंट, क्या ये स्पेलिंग सही है? क्या है सही स्पेलिंग? या बंगलो? देखिए यहाँ पर मुरमुर भी गलत है, ठीक है, अब यहाँ पर मुरमुर गलत है। इसके बाद अगर आप देखें ड्रेडफुल, ये भी गलत लग रहा है, इम्प्लीमेंट ये भी गलत लग रहा है। अब बंगलो ये बिल्कुल सही लग रहा है। अब देखिए इसका आंसर होगा बंगलो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अब जैसे यू आ जाएगा, मर मर है ना, ड्रेडफुल में एल नहीं आता, इम्प्लीमेंट में ए आता है और ए आएगा, तो कहीं ना कहीं ये तीनों जो है वो गलत हैं। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं, which of the wrongly spelled. अब इसमें से कौन सा है जो अच्छे से स्पेल्ड नहीं हुआ है। देखिए अब जैसे डाइंग सही है, नेबर सही है, इलोकेंट सही है, बट सीज सही नहीं है, बिल्कुल सही है ये। Which is the most common person who does not work. अब कौन सा मोस्ट कॉमन है ना पार्ट है ये, person who does not work, कौन है जो काम नहीं करता, person who does not work. अब यहाँ पर आप क्या देखेंगे, अब देखिए यहाँ पर एक बात कही जा रही है, एक तो है सिएस्टा, ठीक है, एक है आइडलर, एक है आइडल और एक है आइडियल। अब कितने मैचिंग वर्ड है। अब यहाँ पे देखा जो काम नहीं करता ना, ये वर्ड इस सेंटेंस के लिए कौन सा वर्ड प्रयुक्त होगा। अब इसका मतलब क्या होता है, दोपहर के समय जब बहुत चिलचिलाती धूप है, ठीक है, उस समय आप क्या हो, सो रहे हो, अर्ध निद्रा में सो रहे हो, कि आपको लगता है ये होगा, या आइडलर, आइडलर खाली बैठने वाला व्यक्ति, या आइडल ना। अब देखिए आइडलर, आइडल और आइडल। अब यहां पर देखिए अगर मैं बोलूं कि आइडल आदमी ना, आइडल आदमी अब कौन होता है, आप बोलते ना ये हमारा आइडियल है ना, हम इसको मानते हैं बहुत ज्यादा। अब कंफ्यूजन आता है यहां पर कि आइडलर है या आइडल है, खाली बैठने वाला है या पर्सन डज नॉट वर्क, इन दोनों में से कौन होगा, देखते हैं। इसका आंसर है idler, person who does not work. चलिए अब यहां पर देखते हैं question number 13, what is the meaning of inmates. यहां पर इनमेट्स का मीनिंग क्या है, sleep in the early, stop thinking, person living together, cut रफली बाय ब्लोज। अब यहां पर देखिए what is the meaning of inmates. Inmates का मतलब क्या होता है। अगर मैं बोलूं स्टॉप थिंकिंग, सोचना बंद कर देना, स्लीप इन द अर्ली, सुबह सुबह सोने वाला आदमी इनमेट्स होता है, या जो लोग टुगेदर रहते हैं वो इनमेट्स कहलाते हैं, या कट रफली बाय ब्लोज। क्या होगा इसका आंसर? अब आप वीडियो को पॉज कर सकते हो। पॉज करके आप लोग क्या करेंगे, पॉज करने के बाद आप लोग देखोगे कि क्या सही है क्या गलत है, है ना। तो अब देखिए, स्लीप इन द अर्ली हो नहीं सकता है इनमेट्स से। अब जब हमने स्टार्टिंग वाला चैप्टर पढ़ा था एनिमल्स इन प्रिजन, तो कहीं ना कहीं इनमेट्स प्रिजन में भी रहते हैं, तो आप इनको लिंक कर सकते हो। तो पर्सन लिविंग टुगेदर, जो लोग इकट्ठा रहते हैं उनकी ही बात यहाँ पर हो रही है। Which of the following statement is wrong, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? The old servant Dasa was sleeping in the shed. जो ओल्ड सर्वेंट दास था क्या वो शेड में सो रहा था? क्या ये गलत है? जब हमने चैप्टर पढ़ा था तो उसी समय हमने क्या नोटिस किया था, हमने ये बात नोटिस की थी कि जो ओल्ड सर्वेंट दास है was sleeping in the shed, तो वो तो सो रहा था ना, लोग आए उसको उठाने का प्रयास कर रहे थे। The boys did not bring bamboo sticks in the compound. अब जो लड़के थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने बैम्बू स्टिक्स लेकर नहीं आए, है ना। अब क्या वो बैम्बू स्टिक लेकर नहीं आए थे कंपाउंड में? देखते हैं, ये क्वेश्चन हो रहा है, लगता है इसका आंसर ही होगा। Some neighbour dropped into the compound, कुछ नेबर्स आ गए थे क्या कंपाउंड में? The neighbour became eloquent on black market, है ना, बहुत बड़ी बड़ी बातें फेंक रहे थे किस पे, ब्लैक मार्केट पे। अब देखते हैं इसमें से इसका आंसर क्या होगा। The boys did not bring bamboo sticks, जबकि बॉय लोग क्या लेकर आते हैं, बैम्बू स्टिक्स लेकर आते हैं, तो इसका आंसर जो होगा वो राइट है। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। The snake hide in a, अब जो स्नेक है वो कहाँ पर छुपा हुआ था, क्या वो अब कहाँ पर जाके छुप जाता है ना, चला जाता है, क्या पॉट में, क्या ड्रेन में, या वेल में, या कंपाउंड में? अब आखिरी में तो सांप निकलता है और सीधा पॉट में जाता है क्या? नहीं। क्या ड्रेन में जाता है? नहीं। क्या वेल में जाता है? नहीं। कंपाउंड में जाता है? नहीं। तो सही होगा तो होगा क्या? अब आप लोग गैस करिए पॉज कर कर वीडियो कि इसका सही आंसर क्या होगा। पॉट में तो उन्होंने भर लिया था नकली ना, ड्रेन यानी नाली, वेल यानी वेल की तो बात ही नहीं हुई, और कंपाउंड तो प्रांगण है, प्रांगण में तो घूमता है, तो इसका आंसर होगा drain. Meaning of this phrase beat about the bush, अब बीट अबाउट द बुश, अब देखिए क्या सच्चाई से बोलना, सत्यनिष्ठा बीट अबाउट द बुश होगा। Hide behind the bush, bush के पीछे छुप जाना इसका मीनिंग है। क्या इलोकेंटली बोलना इसका मीनिंग है, या स्पीक इन लेंथी वे, क्या अच्छे तरीके से बातचीत करना सही है? क्या है यहां पर सही आंसर? इसका आंसर क्या होगा आप बताइए। अब बीट अबाउट द बुश, चलिए वीडियो को पॉज करिए। वीडियो को पॉज करने के बाद आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल एकदम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। इसका सही आंसर है speak in a lengthy way, यानी बहुत लंबे चौड़ी तरीके से बातचीत करना, है ना, इसका आंसर ये होगा। तो जैसे कि ऑल अराउंड हमने क्या करा, हमारा एमसीक्यू पार्ट जो है उसको ओवरऑल कंप्लीट किया है। ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा। इस चैप्टर में हमने बहुत कुछ सीखा, समझा, और हमें ये भी देखना चाहिए कि आलसी भी, आलसी आदमी भी क्या-क्या कर जाते हैं, लोगों को उल्लू बनाते हैं, है ना। सुपरस्टिशन, अंधविश्वास आदमी की लाइफ में क्या रोल प्ले करता है। गांव के लोग कितने इनोसेंट होते हैं, एक सांप को लेकर इतना आगे तक चले गए। तो एमसीक्यू से हर एक चीज़ जो है कवर हो गई है हमारी। मैं आपको एक और बात जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है बताना चाहूँगा, और वह ये है कि अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हो प्रीवियस की, प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, तो आप कृपया जा, कृपया करके लिंक पर जाएं, वहाँ पर क्लिक करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को, और सारी वीडियोस आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। और इसके अलावा हमारे पास सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप चाहें कोर्सेज को देखें यहाँ पर आके, वेबसाइट में सारी डिटेल्स आपकी अवेलेबल हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।